Hello everyone, myself Khan Yasmeen from Global Teachers Academy. आज हम डिस्कस करेंगे UGC NET Home Science का सिलेबस का यूनिट थर्ड Textile. अगर आप Textile की बात कर रहे हैं और उसके सिलेबस की बात करने जा रहे हैं तो देखिए यहाँ पर जो क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे वो बेसिकली जो होते हैं आपके थोड़े से जो होते हैं कॉन्सेप्चुअल होंगे और ज़्यादातर यहाँ पर फैक्चुअल क्वेश्चंस आपको देखने के लिए मिलेंगे। तो चलिए बात करते हैं सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ कि यहाँ पर आपको सबसे पहला जो कॉन्सेप्ट क्लियर करना है Textile के टर्मिनोलॉजीज आपके क्लियर होने चाहिए। फाइबर क्या है, यार्न क्या है, टाइप्स ऑफ वीव्स जो होते हैं आपको क्लियर होने चाहिए। Classification of fibre, classification of yarn, classification of ji weaves, ठीक है, ये सारी चीज़ें आपकी क्लियर होनी चाहिए। इसके बाद आइडेंटिफिकेशन कैसे किया जाए डिफरेंट काइंड ऑफ फाइबर्स को और वीव्स को, ये चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। इसके बाद नेक्स्ट जो पॉइंट आता है इसमें हम मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस की बात करते हैं और इसमें भी मैन्युफैक्चरिंग में भी अगर हम बात करेंगे तो नेचुरल और जो होता है आर्टिफिशियल फाइबर्स दोनों की बात करेंगे, उसकी प्रॉपर्टीज़ और उसकी यूजर्स के बारे में जो होता है यहाँ पर हमको पढ़ना होगा। इसके बाद अगर आपको बात की जाए कि मेथड्स, अगर डिफरेंट मेथड है कि मतलब फैब्रिक को बिल्ड करने के, कुछ जो होता है वोवन फैब्रिक होंगे, कुछ जो होता है नॉन वोवन फैब्रिक होंगे, तो कुछ निटेड फैब्रिक्स होंगे, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें क्या है, इनमें क्या बेसिकली जो होता है डिफरेंस आता है, वो चीज़ें आपको यहाँ पर और उसकी प्रॉपर्टीज़, उसके क्या यूज़ है, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर क्या करनी होगी, कवर अप करनी होगी। इसके बाद अगर हम बात करें जो नेक्स्ट पॉइंट इसमें इम्पॉर्टेंट है कि Textile जैसे ही आपका फैब्रिक जो होता है वो डेवलप होता है, उसकी फिनिशेस, उसकी क्लासिफिकेशन, उसकी प्रोसेसिंग, उसकी पर्पस ऑफ फिनिशेस, ये सारी चीज़ें जो होती हैं वो हमें क्या करनी है, डिस्कस कर लेनी है। इसके बाद आपको जो होता है डाइंग मेथड, प्रिंटिंग मेथड, उसका भी क्लासिफिकेशन कि जैसे अगर हम बात करेंगे ब्लॉक प्रिंटिंग क्या होती है।